घर में घुसते हैं और घुसते ही टेंशन शुरू हो जाती है, बहुत बार मन वहीं से ख़राब हो जाता है। जैसे ही हमारे पाँव पड़ते हैं septic tank पर, septic tank पर जब पाँव पड़ते हैं ठीक है, तो वो गंदी चीज़ है, उसके ऊपर पाँव नहीं पड़ने चाहिए, क्योंकि हमारा जो Main gate है हो सकता है कि नॉर्थ वेस्ट में वहाँ बना हो जहाँ पर घुसते ही आपने वास्तु से टैंक तो बना लिया, लेकिन घुसते हैं तो पैर आते हैं। इसी तरह से साउथ ईस्ट और ईस्ट के बीच में भी एक जगह होती है जहाँ पर बनाते हैं आप septic tank, उसमें भी अगर आपका पाँव पड़ता है तो वहाँ भी वो नेगेटिविटी क्रिएट करता है घर में घुसते ही। दूसरा, ये septic tank तो होते हैं बहुत कम जगह पर साथियों, लेकिन मैन होल तो हर घर में होते हैं। कोठियां हैं, मॉडर्न building है, कुछ भी है, मैन होल तो हर जगह बने होते हैं। तो जैसे septic tank पर पाँव नहीं पड़ना चाहिए, घर में घुसते ही बाहर से अंदर आते हैं, उसी तरह से मैन होल पर भी पाँव नहीं पड़ने चाहिए। और साथ में आपको पता है कि जल को हम देवता बोलते हैं, तो जो अंडरग्राउंड पानी का टैंक बनाया जाता है उसके ऊपर भी पाँव नहीं पड़ने चाहिए जैसे ही घर में एंटर करते हैं। वो पानी आपका पूजा में भी यूज़ होता है, घर में किचन में भी यूज़ होता है, पीने के लिए यूज़ होता है, तो वो भी एक तरह से देवता है। साथ ही यूँ तो जल जो है पूरी धरती में है, लेकिन वो हमारे बॉडी के, हमारे पाँव के बिल्कुल पास में है। अब ऐसी टेंशन में क्या करें, बहुत आसान छोटा सा तरीका आज आपको बताने वाला हूं। समाधान, अगर घर में घुसते ही आपके पाँव पड़ जाते हैं किसी अंडरग्राउंड पानी के टैंक के ऊपर, या पाँव पड़ते हैं किसी मैनहोल या septic tank पर, साथियों छोटा सा इलाज बताऊंगा, हींग लगे ना फिटकरी और मीठा चौगना हो, आसान तरीके बताता हूं मैं। देखते रहिए इस वीडियो को आखिर तक।
अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त सेलिब्रिटी vastu consultant, वास्तुशास्त्र के एनसाइक्लोपीडिया डॉक्टर आनंद भारद्वाज।
नमस्कार साथियों, मैं हूं डॉक्टर आनंद भारद्वाज, आपका जाना पहचाना vastu consultant. लोग हमें कहते हैं सर आपके इंट्रोडक्शन की कोई ज़रूरत नहीं, आपको दुनिया जानती है, संसार जानता है anand bhardwaj vastu consultant को, जो थोड़ा सा भी बिलीव करता है। आज का टॉपिक लिया है मैंने बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़ोरदार, और इस टॉपिक में मैं आज, आप देख रहे हैं बोर्ड पर लिखा हुआ है महा टेंशन। जैसे ही मेरा पाँव पड़ जाता है घर में घुसते ही पानी के टैंक पर या किसी septic tank के ऊपर, तो टेंशन पैदा होती है और उसकी नेगेटिविटी क्या होती है, ये बहुत ज़्यादा सीरियस है, अच्छा नहीं है। तो मैंने पहले भी वीडियो बनाए इसके बारे में, बताए थे पहले भी। अब देखिए, घर में घुसते ही पाँव के नीचे पड़ते हैं septic tank या अंडरग्राउंड वाटर टैंक, या फिर पड़ता है आपका मैन होल, कैसे बचेंगे आज मैं इसके ऊपर आपको कुछ समझाने वाला हूं। आप देख रहे हैं ये हमने जो है, आप देख रहे हैं सामने जो बना हुआ है, ये हमारा अंडरग्राउंड वाटर टैंक बना हुआ है कहीं पर। अंडरग्राउंड वाटर टैंक जैसे हम अंदर घुसते हैं, मान लें यहाँ पर मेरा गेट है, सपोज कि मेरा गेट यहीं बना हुआ है उदाहरण के लिए, यहीं पर जैसे यहाँ से हम अंदर आता हूँ, मान लिया कि यहाँ पर जो है मेरा मेन गेट बना हुआ है, Main Door बना हुआ है, और यहाँ से मैं जैसे अंदर आऊँगा, ये मेरा हो गया। जैसे ही एंटर करता हूँ, एंटर करने के बाद सबसे पहले मेरे पाँव पड़ जाते हैं इस अंडरग्राउंड वाटर टैंक के ऊपर। जैसे मैंने बोला देवता होता है, पूजा में हम यूज़ करते हैं पानी को, हम पीने के लिए करते हैं और खाने में करते हैं, एक तरह से एक तरह से अमृत होता है ये। इसके ऊपर पाँव नहीं पड़ने चाहिए, एक कंडीशन ये अच्छी नहीं होती अंडरग्राउंड वाटर टैंक के लिए। दूसरा, अब देख रहे हैं ये है, ये क्या है, ये बना है, बना हुआ है septic tank, बन रहा है कहीं पर, साइड की फोटो है ये, ये septic tank है। और इसके ऊपर भी जैसे ही बन जाएगा, बनने के बाद में हो सकता है कि कहीं पर आपका जो है मुख्य द्वार आपका यहाँ बना हुआ हो, जैसे ही यहाँ से आप इसमें एंटर करेंगे घर में, ये ऊपर से तो बंद होगा, उसके अंदर पाँव नहीं जाएंगे, ऊपर से बंद होगा, लेकिन वहीं पर जो है नेगेटिविटी आपके साथ में चल पड़ेगी। उस नेगेटिविटी को लेकर के आपको पता है कि साफ जगह में घर के अंदर आना चाहिए, जो गंदी चीज़ के ऊपर से हम अंदर आएंगे तो वहाँ तो हमें नेगेटिविटी मिलने के चांसेस पूरे पूरे होते हैं साथियों। इसके अलावा आप, जैसे मैंने आपसे कहा था कि ये टैंक होता है हमारा, इसी तरह से सेफ्टी आपने देखा कि जो मेन होल होते हैं हमारे वो भी जो है अच्छे नहीं होते, उसके ऊपर भी पाँव नहीं पड़ना चाहिए। आज मैं समस्याओं का समाधान करने के लिए आज यहाँ पर लाया हूँ आपको, और इस समाधान में आपको बताऊंगा कैसे इसको जो है आप टेंशन को दूर करेंगे, महा टेंशन को दूर करेंगे। समझाता हूँ मैं आपको, बहुत छोटी छोटी चीज़ें ध्यान देने की होती हैं साथियों, कुछ मुश्किल नहीं हुआ करता। आप बस खुले दिल से ओपन माइंडेड अगर आप एक्सेप्ट करने को तैयार होते हैं और समझने को तैयार होते हैं, कोई जाता नहीं है। अब देखिए कि एग्जाम्पल के लिए मेरा घर है कहीं पर, और घर के अंदर मैं जैसे अंदर आता हूँ वहाँ पर एकदम से मुझे यहाँ पर बना हुआ है मेरा अंडरग्राउंड वाटर टैंक या septic tank. ये देखिए, ये मैंने एक अभी आंगन बनाया आपके सामने, ये मेरा एक आंगन बना हुआ है। इस आंगन में मान लिया खड़ंजा या ईंटें वहाँ लगी हुई हैं। इसमें आप देख रहे हैं घर में अंदर आया, अंदर आने के बाद में फिर मुझे ये अपना आंगन मिल जाता है। इस आंगन में बना हुआ में बना हुआ है ढक्कन बना हुआ दिखाई दे रहा है मुझे कि ये ढक्कन जो है अंडरग्राउंड मेरा septic tank का है। यहाँ पर नीचे इसके बना हुआ है। अब दिखाई तो नहीं पड़ रहा, ऊपर तो सिर्फ हमारा एक ढक्कन दिखाई दे रहा है और कोई दिखाई नहीं दे रहा। कैसे ठीक करेंगे साथियों, इसको भी आपको बताता हूं मैं। आपने क्या करना है, कुछ भी नहीं, बहुत आसान तरीका। आप अपने घर में आए, अंदर आए, अंदर आने के बाद देखा कि यहाँ पर जो है एक ढक्कन लगा हुआ है किसी भी अंडरग्राउंड टैंक का।
मेरा गेट, ये तो है नहीं कि मेरा गेट और जो पानी का उसका ढक्कन होगा दोनों बराबर साइज़ के होंगे। गेट तो जनरली बड़ा होता है, चार पाँच छः सात फुट का होता है, और जो ढक्कन होता है वो इतना बड़ा नहीं हुआ करता आमतौर पे। तब क्या करना है आपने कि अगर मेरा गेट यहाँ बना हुआ है तो इस गेट से जब आप घर के अंदर एंटर करेंगे तो आपने क्या करना कि इससे बच के निकलना। देखिए ये मेरा पूरा का पूरा गेट है, ये मेरा गेट है। अब जब घर के अंदर जा रहा हूँ मैं तो इससे बच के निकलूँगा मैं। बच के निकलना बहुत आसान तरीका, चाहे अंडरग्राउंड पानी का टैंक है या जो वो होते हैं अपने मैनहोल होते हैं। मैनहोल क्या होते हैं, छोटे छोटे के पिट होते हैं इतने बड़े बड़े, और ये जो मैनहोल होते हैं इसमें जो है अपना टॉयलेट का पानी आमतौर पे डाला जाता है। टॉयलेट का पानी इसमें आता है पाइप से। ऐसा कुछ है, ऐसा कुछ है या अंडरग्राउंड पानी का टैंक है, बच के निकलेंगे, सबसे आसान तरीका, एक तरीका। सेकंड तरीका, अगर आपका मकान बना नहीं बन रहा है तब भी आप इसको बहुत अच्छी तरह से डील कर सकते हैं। कैसे करेंगे, देखिए कि आपने ये ज़मीन के अंदर एक टैंक बनाया हुआ है, अंडरग्राउंड टैंक है, चाहे ये septic tank है या पानी का टैंक है, कोई भी टैंक है, ठीक है। इसमें हमने पानी भरना है, राइट, इसमें हमने वाटर भर दिया। अब ऊपर जो ज़मीन का लेवल हमारा आएगा, ज़मीन का लेवल मान लेता हूँ कि हमारा यहाँ पर आता है, ये ज़मीन का लेवल आता है, राइट। तो आपने क्या करना है कि जब फर्श डालेंगे और जो ये बनाएंगे तो इन दोनों के बीच में आपने क्या करना है, गैप क्रिएट कर देना है। वायु तत्व तो आपने दोनों के बीच में डाल देना है। कैसे डालेंगे, ये देखिए आपका ये पानी, ये जो है अंडरग्राउंड टैंक बन रहा है, ये चाहे टैंक आपका पानी का है या आपका सेफ्टी का टैंक हो सकता है, जो भी हो सकता है, आपका septic tank हो सकता है या आपका अंडरग्राउंड वाटर का टैंक हो सकता है। अब जब इसको बनाएंगे तो इसके टैंक के बाद में इसका आपने एक ढक्कन बनाया, जहां भी आपने इसका जो है लिड बनाना है, जहां भी आपने इसका ढक्कन बनाना है, यहां पर आपने इसका ढक्कन बनाया, राइट। ढक्कन बनाने के बाद क्या करेंगे, इसके ऊपर जो ज़मीन का लेवल है, देखो फर्श जो है मेरा इसके साथ नहीं जाएगा, थोड़ा सा उठ के जाएगा, और जब उठ के जाएगा तो इनके, मेरे इस टैंक के और ज़मीन के दोनों के बीच में एक एलिमेंट और आ गया, जल और धरती, या septic tank का जो मलबा है, जो गंदगी है, उसके और धरती के बीच में। अब जैसे मैं पाँव रखूँगा तब यहाँ पर हमने गैप क्रिएट कर दिया, और गैप को क्रिएट करने के बाद में इतना गैप बना तो जो ऊपर का ढक्कन था हमने वो एक अलग और कहीं लगा दिया। अब क्या हुआ, दोनों के बीच में एक चीज़ आई, इन दोनों के बीच में आपने देखा, इन दोनों के बीच में एक चीज़ आ गई जिसका नाम है एयर, वायु। यानी ये जगह जो है हमारी, ये जगह जो बन जाती है, ये जगह हमारी बिल्कुल खोखली हो गई। खोखली कैसे हो गई, ये नीचे हमने पानी का टैंक या septic tank के ऊपर लिंटर डाला। लिंटर के बाद हमने चार इंच, छः इंच, आठ इंच, एक फुट का हमने गैप किया। गैप करने के बाद में फिर उसके बाद हमने यहाँ पर अपना टैंक का ऊपर ढक्कन लगा दिया। अगर ऊपर, इसके ऊपर भी आएगा तब भी कोई समस्या नहीं है। ऐसा करने से क्या हुआ कि हमारा जो पाँव पड़ेंगे सबसे पहले हमारे भूमि पर पड़े, भूमि के और उसके नीचे जो है एक एयर जा रही है, उसके नीचे डायरेक्ट उसके ऊपर हमारे पाँव नहीं पड़ते। बहुत अच्छी रेमेडी, बहुत आसान रेमेडी हमें अक्सर करानी पड़ती है। इसके अलावा हो सकता है आप कुछ भी ना कर पाएँ, ये भी ना कर पाएँ, वो भी ना कर पाएँ, बन गया है सब कुछ, तो फिर मुझसे पूछते हैं कि सर भारद्वाज जी आप बताइए कि अब हम क्या करें। जब आपका सब कुछ बन गया है तो बहुत आसान तरीका एक और बताता हूँ कि ये आपकी भूमि है और इस भूमि के नीचे जो है आपने बना रखा है कोई अंडरग्राउंड वाटर टैंक, यहाँ बना हुआ है, कोई तरीका नहीं इसको ठीक करने का। मान लिया, बहुत आसान तरीका आपको बता रहा हूँ मैं, आपने कुछ नहीं करना, आपने इसके ऊपर जो है एक ग्रीन मैट बिछा देना है, एक जो फुट मैट होता है वो बिछा देना है। ग्रीन कलर का होना चाहिए, दिशा कोई भी हो, ग्रीन कलर का होना चाहिए। और अगर आप इसके ऊपर ओरिजिनल घास लगा देते हैं, जैसे घास लगाते हैं, स्टोन आते हैं, जैसे अपने ये गर्डर और पत्थर लगाते हैं, कड़ी पत्थर लगाते हैं, इस तरह से मतलब पत्थर भी मिलते हैं, आप ऐसा कोई डिजाइन बना सकते हैं। घास और पत्थर साथ साथ लगा दिए आपने, या वहाँ पर आपने ग्रीन मैट बिछा दी, तो भी ये मान के चलना कि 80 से 90 परसेंट उसका जो नेगेटिव इम्पैक्ट दूर होता है। साथियों, आनंद भारद्वाज आपके लिए हमेशा होता है आपकी समस्याओं को दूर करने के लिए, समाधान देने के लिए। आज मैंने आपकी बहुत सारी समस्याओं का समाधान दिया, जिससे कि आप बिना तोड़फोड़ के और बिना किसी परेशानी के अपनी इस महा टेंशन को दूर कर सकते हैं। साथियों, ऐसे ही आते हैं मेरे वीडियो, हर वीडियो ऐसा है, हर वीडियो बहुत जानदार और हर वीडियो बहुत शानदार। ये कमेंट्स में भी लोग लिखकर भेजते हैं मेरे लिए। अपना अलग स्थान मेरा, आप देखते रहिए मेरे वीडियोस को, आपसे शेयर करता रहूँगा नई नई बातें। और मेरे इस चैनल को आप जो है सब्सक्राइब कर लें अगर नहीं किया था, और शेयर करना और लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। इससे मुझे मिलता है मोटिवेशन, मेरी हिम्मत बढ़ती है, नए नए टॉपिक आपके पास लेके आता हूँ। और एक बात बता दूँ मैं, ये वीडियो ऐसे नहीं बनते साथियों, एक वीडियो को तैयार करने के लिए जो मुझे कंटेंट बनाने पड़ते हैं, दो से तीन दिन चार दिन लग जाते, लग जाते हैं। बहुत बार पूरी पूरी रात भी काम करना पड़ता है, दिन में भी करना पड़ता है। बहुत सारी रिसर्च करता हूँ, और जो पहले मैंने रिसर्च करी थी जिसमें कि मैंने टेक्निकल इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ किए थे, अपने सेंसर स्कैनर यूज़ किए थे, कंप्यूटर से किया था, उस सबको क्लब करता हूँ। बहुत कुछ जोड़ने के बाद में फिर एक वीडियो बनता है। ये चलता फिरता वीडियो नहीं है कि आम की गुठली अपने घर पे टांग दो, हल्दी अपने सिर पे टांग लो और आपका ये हो जाएगा। कुछ नहीं, कोई अंधविश्वास नहीं, हंड्रेड परसेंट साइंस और हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिसिटी। अगले वीडियो में फिर से आपसे मुलाकात करता हूँ, एक नया टॉपिक लेकर आऊँगा। तब तक के लिए आप मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू, और ध्यान रखें अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत।